Hello friends, ITI technical zone में आपका हार्दिक स्वागत है। प्रिय विद्यार्थियों, आज का टॉपिक रहेगा Jig and fixture, जो कि कंप्लीट इस वीडियो इस टॉपिक में जानेंगे Jig के बारे में कि Jig kya hota hai, कौन से मेटल का Jig बनाया जाता है, कितने प्रकार के Jig होते हैं, कंस्ट्रक्शन ऑफ जो Jig है यानी उसकी जो बनावट जो है वो किस प्रकार की होती है, फिक्चर के बारे में कि फिक्चर है वो क्या होता है, कहाँ पे फिक्चर का प्रयोग किया जाता है, कौन से मेटल का बनाया जाता है, कैसे फिक्चर का साइज है वो लिया जाता है, टाइप्स ऑफ जो फिक्चर है वो कितने प्रकार के होते हैं। दूसरा प्रिय विद्यार्थियों, अगर आप Jig के बारे में जानना चाहते हो कि भी Jig kya hota hai और fixture क्या होता है, कैसे उसका डिफरेंट होता है, तो मैं इसका जो लिंक है वो आई बटन में दे दूँगा, वहाँ से जाके भी आप देख सकते हो। तो आइए स्टार्ट करते हैं स्टेप बाय स्टेप।
तो आइए जानते हैं Jig की डेफिनेशन। Jig एक प्रकार का होल्डिंग डिवाइस है, यानी एक तरह का बांधने का साधन है जो कि किसी भी जॉब को मजबूती से होल्ड करता है, यानी मजबूती से पकड़ता है और टूल को गाइड भी करता है। Jig का प्रयोग मास प्रोडक्शन यानी अत्यधिक उत्पादन अगर किसी भी प्रोडक्ट या फिर किसी भी जॉब का करना है तो वहाँ पे Jig का प्रयोग किया जाता है। Jig का विशेष प्रयोग ड्रिलिंग के लिए, रिमिंग के लिए और टेपिंग के लिए किया जाता है। तो प्रिय विद्यार्थियों, इस तरह का आपका ये Jig होता है। ड्रिलिंग का मतलब है कि किसी भी जॉब के अंदर होल करना काफ़ी मात्रा में एक ही साइज़ के, तो वहाँ पे Jig का प्रयोग किया जाता है। उसके बाद रिमिंग है। रिमिंग क्या होती है कि ड्रिल किए गए होल को और अधिक परिशुद्धता में चमकाने के लिए या फिर बड़ा करने के लिए या फिर फिनिशिंग करने के लिए रिमिंग ऑपरेशन किया जाता है। उसके बाद में टेपिंग, पहले किए गए होल के अंदर चूड़ियाँ बनाने के लिए जो चूड़ियाँ जो काटी जाती है उसको हम टेपिंग ऑपरेशन बोलते हैं, जो कि Jig के द्वारा ही की जाती है। तो ये तीन जो ऑपरेशन है मोस्टली सबसे ज़्यादा Jig है इन्हीं ऑपरेशन के अंदर प्रयोग किए जाते हैं, या फिर अन्य प्रकार के ऑपरेशन है उसके अंदर भी Jig का प्रयोग किया जाता है, जैसे काउंटर सिंकिंग करनी है या फिर काउंटर बोरिंग करनी है या फिर टेपर होल बनाना है, वहाँ पे भी Jig का प्रयोग किया जाता है। तो आइए अब जानते हैं मेटल ऑफ Jig, यानी जो Jig है वो कौन से मेटल के बनाए जाते हैं। Jig प्राय माइल्ड स्टील या फिर टूल स्टील के बनाए जाते हैं। Jig छोटे भी होते हैं और बड़े भी होते हैं। Jig के ऊपर एक बुश लगा होता है जो कि टूल को गाइड करता है। Jig का प्रयोग आपको पता है कि मास प्रोडक्शन के लिए किया जाता है। जो बुश होता है लगातार प्रयोग करने से वो घिस जाता है, इसलिए ये हार्ड स्टील का बुश बनाया जाता है। कभी भी Jig की पूरी बॉडी को चेंज नहीं किया जाता, सिर्फ उसके बुश को ही चेंज किया जाता है। तो आइए जानते हैं साइज ऑफ Jig. Jig का साइज उसके कार्य के अनुसार ही लिया जाता है। जैसे 10 एम एम या फिर 8 एम एम या फिर 6 एम एम की अगर हमें ड्रिलिंग करनी है तो उसी की प्लेट के अनुसार Jig का प्रयोग किया जाता है।
तो आइए जानते हैं types of jig यानी Jig के प्रकार। तो प्रिय विद्यार्थियों, Jig जो होते हैं वो कई प्रकार के होते हैं, लेकिन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जो Jig हैं वो आपके मुख्य दस प्रकार के होते हैं। नंबर फर्स्ट पे है Drill jig, सेकंड पे है Chennal jig और नंबर थ्री पे है बॉक्स Jig, नंबर फोर पे है प्लेट Jig और नंबर फाइव पे है सैंडविच Jig और नंबर सिक्स पे है टेबल Jig और नंबर सेवन पे है टेम्पलेट Jig और नंबर एट पे है वाइस Jig और नंबर नाइन पे है यूनिवर्सल Jig और टेन पे है Solid Jig. तो ये दस प्रकार के Jig हैं, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि ये जो Jig का जो चैप्टर है इसमें से मोस्टली एक या दो क्वेश्चन आपके ज़रूर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आइए जानते हैं प्रत्येक की डेफिनेशन। प्रिय विद्यार्थियों, थोड़ा सा समझने की कोशिश करिए, जैसे आपके Jig के नाम हैं वैसे ही उनके काम है। तो नंबर फर्स्ट पे आपका Drill jig, देखिए नाम से प्रतीत होता है Drill jig. इस Jig का प्रयोग ड्रिलिंग करने के लिए प्रयोग किया जाता है। जो Drill jig है इसकी आप शेप देख सकते हो किस तरह की होती है। ये जो Jig होता है इसके ऊपर एक प्लेट होती है, प्लेट के ऊपर बुश लगे होते हैं, किसी पे चार लगे होते हैं, किसी पे तीन लगे होते हैं, किसी पे दो लगे होते हैं, किसी पे एक लगे होते हैं, जो कि आवश्यकता के अनुसार ही लगाए जाते हैं। जैसे ऊपर जो प्लेट जो आपको नज़र आ रही है इसके ऊपर जो बुश लगा हुआ होता है ये हार्ड स्टील का बना होता है। ये जो बुश होता है बार-बार प्रयोग करने से ये घिस जाते हैं और इनको ही चेंज बुश को किया जाता है। तो ये जो बुश है इसके मुख्य जो भाग हैं ये पांच प्रकार के होते हैं। थोड़ा सा समझने की कोशिश करिए क्योंकि इस तरह का Jig जो है एग्जाम में पूछा जाता है और उनके भाग भी पूछे जाते हैं। नंबर फर्स्ट पे देखिए लोकेटर लग, लिखा हुआ है। तो ये जो लोकेटर जो पिन जो है, ठीक है ना, इस पिन के अंदर जॉब को रख दिया जाता है, ठीक है ना। इसके अंदर हम दो तीन चार पाँच आवश्यकता के अनुसार प्लेट लगा सकते हैं जिसके अंदर कंटिन्यू सुराख हम कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये लोकेटिंग का काम करता है। नंबर सेकंड पे देखिए ड्रिल प्लेट, ठीक है ना, जो भी इसके अंदर रखकर ऊपर एक प्लेट लगा दी जाती है, ठीक है ना। और नंबर थ्री पे देखिए ड्रिल बुश, ठीक है ना, यही बुश है जो कि टूल को गाइड करता है। नंबर फोर पे देखिए क्लैंप है, उसके बाद इस प्लेट को क्लैंप कर दिया गया है, नीचे दो या तीन जॉब आती हैं उसी के अनुसार इसको क्लैंप कर दिया जाता है। नंबर फाइव पे देखिए बेस प्लेट लगी हुई है जो कि पूरा कंप्लीट Jig का ये क्या है, बेस है। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा आपका Drill jig. तो आइए जानते हैं हम सेकंड पे Chennal jig. तो ये है आपका Chennal jig. तो देखिए नाम से प्रतीत होता है Chennal jig. तो देखिए चैनल जो होती है वो आपकी सी आकार की होती है ना, तो इसलिए इसका नाम क्या रख दिया गया है, Chennal jig. Chennal jig का प्रयोग भी ड्रिलिंग करने के लिए किया जाता है। इसके ऊपर बुश लगा होता है, तो इस तरह का आपका ये Chennal jig होता है। तो देखिए एक नंबर के ऊपर जॉब लगी हुई है और दो नंबर के ऊपर ड्रिल बुश लगा हुआ है। इसी बुश के अंदर से क्या है कि ड्रिल गुजरता है और नीचे जो जॉब है उसके अंदर आसानी से सुराख किया जा सकता है। और नंबर थ्री पे है लॉकिंग स्क्रू, जो कि जॉब को हमेशा लॉक करने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो आइए जानते हैं नंबर थ्री पे बॉक्स Jig.
इस तरह होता है आपका बॉक्स जिग। इस जिग की आकृति बॉक्स की तरह है, इसलिए इसका नाम रख दिया गया है बॉक्स जिग। इस बॉक्स जिग के अंदर जॉब को रखकर आसानी से ड्रिलिंग की जा सकती है और ये जो बॉक्स जिग है इसके चारों तरफ ड्रिल बुश लगे होते हैं, जो कि आवश्यकता के अनुसार हम आसानी से ड्रिलिंग कर सकते हैं। इस बॉक्स जिग का दूसरा नाम क्लोज्ड जिग के नाम से भी ये जाना जाता है। तो आइए नंबर फोर पे जानते हैं प्लेट जिग के बारे में। इस तरह का होता है आपका प्लेट जिग। इसका प्रयोग भी ड्रिलिंग करने के लिए किया जाता है और ये एक तरह की प्लेट होती है, इसके ऊपर बुश लगे होते हैं, लेकिन इसके अंदर एक विशेष तरह की सुविधा होती है क्योंकि जितने भी आपके जिग होते हैं उनको मशीन टेबल के ऊपर क्लैंप नहीं किया जा सकता, लेकिन प्लेट जिग को है वो मशीन टेबल के ऊपर हमेशा क्लैंप करके ही प्रयोग किया जाता है। तो आइए जानते हैं नंबर फाइव पे आपका sandwich jig. Very very important रहेगा सैंडविच जिग। इस तरह का होता है सैंडविच जिग। यह भी एक प्रकार का प्लेट जिग है। इसका प्रयोग बहुत ही पतली और नरम जॉब को पकड़ने के लिए किया जाता है, क्योंकि पतली और जो नरम जॉब होती है उसके अंदर हम जब ड्रिलिंग करते हैं, रिमिंग करते हैं, टेपिंग करते हैं तो वो बैंड हो जाती है। इसलिए हमेशा ड्रिलिंग, रिमिंग या टेपिंग करने के लिए सैंडविच जिग का ही प्रयोग किया जाता है। सैंडविच जिग को कॉम्बिनेशन जिग के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इसमें एक तरफ तो ड्रिलिंग का सिस्टम दिया होता है और इसके दूसरी तरफ टेपिंग और रिमिंग का सिस्टम दिया हुआ होता है। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा सैंडविच जिग। तो आइए अब जानते हैं नंबर सिक्स के ऊपर टेबल जिग। तो प्रिय विद्यार्थियों देखिए नाम से प्रतीत होता है टेबल जिग। ये जो जिग होता है तो इस तरह का होता है, बिल्कुल आपको इमेज में दिखाई दे रहा होगा कि भी टेबल जिग क्यों नाम रखा गया है, क्योंकि इस जिग के नीचे एक चार लेग लगी होती है, ठीक है ना। ये जो चार जो लेग लगी होती है इसके नीचे वर्क पीस लगा दिया जाता है और इसके ऊपर एक जो प्लेट होती है उसके ऊपर बुश लगे होते हैं जो कि टूल को गाइड करते हैं, जो कि ड्रिलिंग, टेपिंग, रिमिंग करने के लिए जो कि टेबल जिग का प्रयोग किया जाता है। टेबल जो जिग होती है इसको मशीन टेबल के ऊपर भी क्लैंप करके प्रयोग किया जा सकता है और वैसे भी हम सिंपल सीधे तरीके से लगाकर भी हम टेबल जिग का प्रयोग कर सकते हैं। तो आइए अब जानते हैं नंबर सेवन पे टेम्पलेट जिग। इस तरह की आपकी ये टेम्पलेट जिग होती है, क्योंकि टेम्पलेट जो होती है वो हम किसी भी आकृति या फिर किसी भी जॉब के अनुसार बना सकते हैं, जिसमें हम drilling, tapping, reaming, counter sinking, counter boring या फिर अनेक प्रकार के ऑपरेशन कर सकते हैं। क्योंकि जो टेम्पलेट जो होती है उसके अंदर बुश लगे हुए नहीं होते, बिल्कुल एक सीधी प्लेट होती है जो कि हम आवश्यकता के अनुसार टेम्पलेट का प्रयोग करते हैं। तो आइए अब जानते हैं नंबर एट पे वाइस जिग। इस तरह का होता है आपका वाइस जिग। इस जिग की आकृति भी बेंच वाइस की तरह होती है, इसलिए इसका नाम रख दिया गया वाइस जिग। इसमें गोल व सिलिंड्रिकल जॉब में ड्रिलिंग करने के लिए वाइस Jig का प्रयोग किया जाता है। तो आइए अब जानते हैं number nine universal jig. Universal jig आपका इस तरह का होता है, इसका प्रयोग ड्रिलिंग करने के लिए किया जाता है। यूनिवर्सल Jig के ऊपर एक प्लेट लगी होती है, प्लेट के ऊपर जो ड्रिल जो बुश लगे होते हैं वो अलग-अलग साइज़ के लगे होते हैं। एक ही साइज़ की जॉब के ऊपर अलग-अलग प्रकार की ड्रिलिंग करने के लिए यूनिवर्सल Jig का प्रयोग किया जाता है। तो आइए अब जानते हैं नंबर टेन पे Solid Jig. Solid Jig का, का जो प्रयोग जो किया जाता है, छोटे जो कार्य होते हैं, बिल्कुल जो बारीक कार्य होते हैं, उनमें ड्रिलिंग करने के लिए, रिमिंग करने के लिए, टेपिंग करने के लिए Solid Jig का प्रयोग किया जाता है। तो आइए जानते हैं फिक्चर की डेफिनेशन। फिक्चर एक प्रकार का होल्डिंग डिवाइस है जो कि किसी भी जॉब को मजबूती से पकड़ता है लेकिन टूल को गाइड नहीं करता है। तो प्रिय विद्यार्थियों, फिक्चर क्या एक तरह का जुगाड़ है जो कि किसी भी जॉब को क्लैंप करने के लिए जो साधन अपनाए जाते हैं उनको भी हम फिक्चर कहते हैं। तो आइए जानते हैं टाइप्स ऑफ फिक्चर। तो प्रिय विद्यार्थियों, फिक्चर जो है वो कई प्रकार के होते हैं। नंबर फर्स्ट पे सेफर फिक्चर, नंबर सेकंड पे Milling fixture, नंबर थ्री पे Turning fixture, नंबर फोर पे ग्राइंडिंग फिक्चर, नंबर फाइव पे ब्रोंचिंग फिक्चर, नंबर सिक्स पे इंडेक्सिंग फिक्चर और नंबर सेवन पे वाइस फिक्चर। ये कई प्रकार के फिक्चर होते हैं जो कि मशीनों पे प्रयोग किए जाते हैं, जो कि जॉब को या फिर टूल को होल्ड करने के लिए फिक्चर का प्रयोग किया जाता है। ये जो फिक्चर है इनमें कई प्रकार के जो टूल जो हैं या फिर होल्डिंग डिवाइस हैं वो प्रयोग किए जाते हैं, जैसे बेस प्लेट है, स्टैंडर्ड क्लैंप है, लोकेटर सेटिंग ब्लॉक है, ब्लेसिंग प्लेट है या फिर टी बोल्ट है या फिर अलग प्रकार की कुछ पत्ती जो भी प्रयोग में होल्डिंग के लिए प्रयोग में लाई जाती है। तो ये प्रिय विद्यार्थियों कंप्लीट फिक्चर और Jig के बारे में बता दिया है। फिर भी इससे संबंधित अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो मुझे अवश्य कमेंट कर सकते हो। आशा करता हूँ कि वीडियो और ये टॉपिक आपको जरूर पसंद आएगा। फिर मिलता हूँ एक नए वीडियो एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आपको जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।